तो अच्छे संखित फिलहाल विदेशी बाजार से आते हुए दिख रहे हैं एशिया ये बाजार दिन के चर्टे किन लेवल्स पर ट्रेड करते हैं देखना इंपोर्टन्ट होगा F.I.S. D.I.S. का एक्शन अप समझ लीजे कल कैश मार्केट में F.I.S. ने करीब विदेशी बाजार के संखितों को कैसे समझेंगे भागतिय बाजार के लिए दिन के शरबात आप कैसी करेंगे स्ट्राटिजी क्या बनाएंगे विस्तार से जानते हैं रुख करते हैं हमारे स्पेशल सेग्मेंट का हमारे साथ जोड रहे हैं जी बिसनस के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंग भी अनिल सिर गुड मॉनिंग भाग्तिय बाजार में लगातार हम इस हाफते तो अच्छी तेजी देख रहे हैं अच्छी तो इस हफसे चानों दिन निशान में बना है तो इससे बढ़ी है मतलब मार्चित क्या हो सकते हैं एक बात ज़रूर है वह यह कि एक अच्छी बादरों के रेंच बहुत चोची बीगी तो अब नए ट्रिगर्स की तलाश है अमेरी की बादरों को लेकिन जब तक यह करता है तब तक मोमेंटम जो है वो तेजी की तरफ है और वही हम भी फोलो कर रहे हैं हमारे यह आदी आप देखे किस तरह की शांदा रिकवरी और जहां खुले वहां समने पीछी मुर के देखा नहीं बनाए एक और लाइफाई आज बनाने की तैयारी है भारती बादरों क कर देखे की सुस्ती जिखा रहा है सुस्त शुरुआत हो कमजोर शुरुआत हो वही अपना फोर्मुला है जो हमेशा में साथ मुझा आपके साथ को शेयर करता हूं इसना जादा जल्दी और उतना बड़ी स्वांटिती में खरीदारी करनी चाहिए बाइउन डिक्स की सटे पचाँ सट्राजार एक सोपचाटर यह निफ्ती पर मजबूद सपोड़ यह उनका काम करेगा आपके लिए और आसानी से चूपने वाला है नहीं उपर सत्राजार थीन सो पचाटर तक जाने की कोशिश निफ्ती की हो सकती है इन लेवल पर आपको अफ़के का आपके आप पर आपके लिखने लिखा है और मुझे लगता है यह आजियो और उजान तेजी आ दिखा सकता है सपोर्ट रेंज ऊपर की तरह शिफ्ट होती लिख रही है गिए वेंज है वो बेन्क के पर संपोर्ट का काम करेंगी ठीक है और ऊपर एक बर शिफ्टी से जार को पार गया तो फिर उसके बाद बाजा रुखने वाले हैं नहीं, वहां से बर्पूर्ट देजी बनती दिखेगी और तब 3133 तो आपको तुरंट की आर्टेविन नजर आ सकता है, तो यह हैं वो सारी लेवल जिन पर आपको रखनी चाहिए नजर, जी.